नमस्कार, LD News में आपका स्वागत है, शुक्रुवार को वाडमेर के दौरे पर मुख्य मंत्री अशोग गहलोद ने सभा को समोधित करते हुए केंद्रिय जल शक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत पर संजीवनी घोटाले के मुद्दे पर निशाना साधा गहलोद ने पीएम मोदी और केंद्रिय मंत्री शेखावत के बयान पर पलटवार किया मुख्य मंत्री अशोग गहलोद ने वाडमेर के आदश स्टेडियम में हजारों की तादाद में बैठे लोगों को समभोधित करते हुए कहा कि पीएम मोदी E.R.C.P.E. प्रोजेक्ट को रास्टी पर योजना घोशित नहीं कर रहे हैं प्रधान मंत्री बहुत ही जिद्दी आदमी है ये भी उन्होंने कहा मुझे उमीद थी कि अजमेर में तेरा जिलो के लिए इस योजना की वे घोशना करेंगे लेकिन गोशना नहीं की गई गहलोद ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की और से कॉंग्रेस सरकार की स्कीमों से राज्य का दिवाला निकल जाने वाले बयान पर भी पलटवार किया है उन्होंने कहा है कि कर्ज लेकर दुनिया भर में सरकारे चलती है यहां वित्ती प्रभंदन होता है मैं पीए मोदी से पूछना चाहता हूँ कि साल 2014 में बीजेपी की सरकार जब बनी थी तब भारत सरकार पर 55 लाग करोड का कर्ज था जो आज बढ़कर 155 लाग करोड रुपए हो गया है मोदी सरकार कर्जा कैसे ले रही है बिना भारत सरकार की पर्मिशन के कोई भी राज सरकार एक लाग रुपए तक का कर्जा नहीं ले सकती है वहां तक आपको कर्जा देते हैं जब आपको वित्ति प्रभंदन शांदार हो पेरामीटर शांदार हो कितना रेवेन्यू आ रहा हो कितना विकास के लिए खर्च कर रहे हैं इस सभी को देखने के बाद ही खर्च मिलता है सीर ने यहाँ पर कहा कि मोदी जी राजस्थान दिवालिया नहीं होगा आपके मंत्रियों के दिमाग का दिवालियापन निकल गया है यह सारे आरोप में यहाँ पर मुक्की मंत्री गहलोद द्वारा लगाए गए और उन्होंने कहा कि आप उसे ठीक करो उन्हें ठीक करने और उनको समझाओ कि मंत्री रहना है तो संजीवनी वाला मामला निप्टाओ गहलोद बोले प्रधान मंत्री को केंद्री मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत को धमकी देकर कहना चाहिए कि मैं मंत्री पद से बरखास्त कर दूँगा या फिर मंत्री नैतिकता के आधार परिस्थीफा देकर कहें कि मैंने गलती कर दी है मुक्की मंत्री अशोग गहलोद ने आरोप लगाया है कि केंद्री मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत के इथोपिया और आस्ट्रेलिया में फार्म हाउस है वो पैसा कहा से आया है अगर अलग-अलग है तो वहाँ जानने को बताए कि वहाँ पैसा अलग था और यहाँ पैसा अलग है गयलोद ने कहा कि संजीवनी क्रेडिट को अपरेस्टिव सोसाइटी में हजारों लोगों का पैसा चूप गया है जिसमें जोदपुर के भी लोग शामिल है और वार्मेर के भी बहुत से लोग यहाँ पर इस घुटाले में शामिल है ऐसे मैं मुझे जानकारी मिली है कि लोग उनके कपड़े फाड रहे हैं तो ये पूरी बात यहाँ पर अशुक गहलोद द्वारा की गई क्या कहना है इसके बारे में आपका हमें कमेट करकर जरूर बताएं नमस्कार